हेलो स्टूडेंट स्वागत है आप सपीका छट्टी कक्षा की हिंदी की क्लास में पिछले वीडियो लेक्चर में हमने पार्ट छव मिनाक्षी मंदीर इसके अभ्यास की चर्चा की थी आज एक हम कविता का भावार्थ समझेंगे हमारे देश में अलग-अलग राज्य हैं जिन में अलग-अलग वेशबुशा, खानपान, रंगरू और भाशाय हैं अलग-अलग होने पर भी सब लोग मिल जुलकर एक साथ रहते हैं यही हमारे देश की विशेश्ता है विवित्ता में एक ता हम कोई भी राज्य में रहे है भारत के कोई भी राज्य में रहे है या कोई भी शहर में रहे है तो हम क्या कहेंगे कि हम अपने घर में ही है मतलब हम अमारे देश में ही है तो यह कविता का कुछ ऐसा ही भावार्थ है और कविता के कवी है निरंकार देव सेवक कविता है रानी बीटिया तो चलिए शुरू करते हैं कविता रानी बीटिया चली घूमने दिल्ली से आगे बढ़ चलते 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 पहुँच गई चंडी गड तो रानी बीटिया घूमने चली है दिल्ली से वो आगे बढ़ रही है आगे जा रही है और चलते चलते वो कहां पहुंच गई, चंडीगड पहुंच गई है, बीटिया मतलब बेटी, यह आप जानते ही होंगे, इसका अर्थ है बेटी चंडीगड से जैपुर पहुंची, जैपुर से रामेश्वर, रामेश्वर से चलते चलते, लौड चलियाई घर तो चंडीगड पहुंची, चंडीगड से जैपुर पहुंची, और जैपुर से रामेश्वर पहुंची तो रामेश्वर से चलते चलते अपने घर पर लौड आई मा ने पुच्छा रानी बिटिया कहा गई थी बाहर, बिटिया बोली कही नहीं मा में थी घर के अंदर मा ने पुच्छा के रानी बिटिया कहा गई थी बाहर गई थी, तो बेटी क्या बोलती है, नहीं नहीं मा में कही नहीं गई थी, मैं तो घर के अंदर ही थी मा क्या कहती है देखो घर के अंदर रानी बिटिया ऐसा जोट सरासर चूट नहीं मा सच कहती है भारत है मेरा गर तो मा पुचती है कि रानी बिटिया घर के बीटर अंदर मतलब पीतर ऐसा जोट सरासर मतलब सरासर मतलब बिलकुल पूरी तरह तो ये सा बिलकुल जूट बोल रही हो तुम पूरी तरह से जूट बोल रही हो तो रानी बिडिया क्या कहती है नहीं मा मैं जूट नहीं कहती हूँ सच कहती हूँ क्योंकि भारत है मेरा घर में कहीं भी जई तथी तो भारत नहीं तो भारत मेरा घर है तो और ये कविता के कवी है निरंकार देव सेवक इन्होंने ये कविता लिखी है तो बच्चो ये कविता से हमें क्या सीख मिलती है भारत हमारा देश है चाहे कितनी भी विविता हैं है इसमें मगर फिर भी विविता में एकता है और भारत मेरा घर है और हमें मिल जुल कर रहना यही एक कविचा से सीख मिलती है तो इसके बाद सुरूतलेक दिया है बिटिया, जूट, दिल्ली, सरासर, जैपूर, भारत, रामेश्वर, चंडीगट तो यह आपको सुनकर अपनी बुप में लिखने है फिर दिये हैं शब्दर, थ्वर्ड मिनिंग, बिटिया, बेटी, डॉटर, सरासर, बिल्कुल, पूरी तरह अटरली, अंदर मतलब पीतर, इंसाइड, जूट मतलब लाइ आपका ग्रिय कारिया है कि आपको सुरुतलेक और शब्दर अपनी हिंदी की नौट बुप में लिखने हैं और याद करने हैं थेंक यू